आज यहां हमारे कॉंग्रेस पार्टी के MPs और देश में, हर स्टेट में, हर कैपिटल में, डिस्ट्रिक्स और ब्लॉक्स में कॉंग्रेस पार्टी जो प्राइस राइस है और खास्त और से जो पेट्रोल और डीजल की प्राइस राइस है उस पर एजिटेशन कर रही है पिछले दस दिन में नौ बार पेट्रोल और डीजल के प्राइसे बढ़ाए गए और इसकी चोट डारेक्टली सबसे गरीब मिडल क्लास लोगों को पढ़ती है हमारी मांग है कि यह जो प्राइसेज बढ़ती जा रही है महंगाई बढ़ती जा रही है और जो पेट्रोल और डीजल के दाम बढ़ते जा रहे हैं इनको सरकार कंट्रोल करें और पेट्रोल और डीजल के दाम बढ़ाना बंद करें तो इसलिए हम सब यहां आए हैं पूरे द जीजारी और प्रáषिधा ट्राषस, आप dependent on loan ओंतो प्रप्राष्च न्यायर गानogen freeze औो आ. दोन आप्राम ट्राष सकतार है प्राष्टास च्छू एंपूर द्राषस को tiếp on तो सबोग जानते हैं गैस सिलिंडर की प्राइस डबल हो गई है एक सोड़ रूपय है पेट्रोल पेट्रोल का दाम आज दिली में यह तो हिस्टी में कभी नहीं हूआ है इस लेवल की प्राइस और सरकार सरकार का बड़ा बड़ी सिंपल सोच है कि जितना भी पैसा गरीमों से निकाला जा सकता है तो निकालो और 2, 3, 4 बड़े उध्योग पतियों के हाथ कर लो तो यही बेसिकली process यही चल रहा है फायदा किसको हो रहा है फायदा जो सबसे बड़े अरब पति है 2, 3 उनको हो रहा है और नुकसान किसका है नुकसान गरीबों का है, मिडिल क्लास का है, और जो आम जनता है उनका है. सब्सक्राइब के चुनाओ के चाहिए, प्रेशन चुनाओ के चुनाओ के चुनाओ के समय है, मैं उस ताम जी नुन कर रहा था कि चुनाओ के चुनाओ के समय है, देश की जनता से कहा था प्रेट रिजल बहलो, अभी बहलो, क्योंकि बाद मुसीवद आईगी. जी तुकर नुर्मित र्राइब करना है जारा है। छूरिय हो रही है। इसले तकले देटेशं अमाने एप अक्यास करने है। तरह मेत्टी थे देटेश है।